हेलो एवरीवन, इस केस का नाम है Sirsilk Sirsilk versus Government of Andhra Pradesh. ये के, ये केस जो है अवार्ड्स एंड सेटलमेंट पे बेस्ड है और इस केस में यहाँ पे फैक्ट जानना ज़रूरी नहीं है कि दोनों के बीच में डिस्प्यूट क्यों था। यहाँ पे डिस्प्यूट था और इसके आगे की स्टोरी जाननी ज़रूरी है, डिसीजन और ऑब्जर्वेशन। यहाँ पे सबसे पहले जो Sirsilk है और उसके वर्कमैन दोनों के बीच में डिस्प्यूट अराइज होता है। डिस्प्यूट अराइज होने के बाद जैसे हमेशा से इसमें होता है, ये मैटर जो है सॉरी इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल में जाता है और इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल यहाँ पे डिसीज़न देती है। डिसीज़न देती है यानी कि अवार्ड सुनाती है और जब वो अवार्ड सुनाती है तो वो गवर्नमेंट को सेंड कर देती है। यहाँ पे ट्रिब्यूनल का काम ख़त्म हो जाता है। उसके बाद गवर्नमेंट की ड्यूटी बनती है कि वो अवार्ड को पब्लिश करे। और यहाँ पर as per section 17 clause 1 award जो है उसका पब्लिकेशन बहुत मैंडेटरी है, यानी कि अवार्ड का पब्लिकेशन होना चाहिए। और इसमें एक जनरली टाइम दिया गया है थर्टी डेज, तीस दिन का टाइम दिया गया है। लेकिन जैसे ही यहाँ पे जो दोनों के बीच में डिस्प्यूट चलता है और इसके बाद में जो मैटर जो है सॉरी जो अवार्ड है उसके पब्लिकेशन से पहले का जो टाइम पीरियड होता है, उस टाइम पीरियड में जो दोनों पार्टीज़ होती हैं Sirsilk और उसके एम्प्लॉयज़, दोनों के बीच में यहाँ पे सेटलमेंट हो जाती है, यानी कि डिस्प्यूट वो खुद से आपस में सुलझा लेते हैं और वो गवर्नमेंट को ये कहते हैं कि आप इस मैटर को पब्लिश, आप इस अवार्ड को अब पब्लिश मत करो क्योंकि हमने ये आपस में सुलझा लिया है। तो एज पर वो ये कहते हैं कि गवर्नमेंट को एक गवर्नमेंट यहाँ पे कंटेंशन देती है कि अगर आप सेक्शन 17 क्लॉज 1 को देखें, अगर यहाँ पे मैं कोई भी सेक्शन बोल रही हूँ तो वो industrial dispute act का ही है। तो अगर हम इस सेक्शन को देखें तो इसके हिसाब से ये मैंडेटरी है कि हमें इसका पब्लिकेशन करना होगा। तो जब यहाँ पे दोनों पार्टीज़ जो हैं सेटलमेंट करना चाहती हैं लेकिन गवर्नमेंट पब्लिश करना चाहता है, तो यहाँ पे हाई कोर्ट में वो रिट पिटिशन फाइल करते हैं as per section two sorry as per section two article two twenty six of Indian constitution. और इसमें हाई कोर्ट जो है वो गवर्नमेंट की बात से एग्री करता है कि उसका पब्लिकेशन होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे जो पार्टीज़ होती हैं, दोनों पार्टीज़, वो सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी फाइल करती हैं। तो जब वो एसएलपी फाइल करती हैं तो उसके बाद यहाँ पे लीगल इशू जो सामने आता है वो ये है कि क्या गवर्नमेंट के ऊपर, गवर्नमेंट की इच्छा है, गवर्नमेंट के ऊपर हम ये कह सकते हैं कि वो स्वतंत्र है अवार्ड को पब्लिश करे या ना करे, अगर दोनों पार्टीज़ आपस में सेटलमेंट कर लेती हैं तो। तो सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे कहता है कि यहाँ पे अगर हम सेक्शन 17 और 18 को देखें industrial dispute act के, तो सेक्शन 17 के हिसाब से यहाँ पे पब्लिकेशन जो है वो मैंडेटरी है और यहाँ पे वो कह रहा है आप मैंडेटरी है और पब्लिकेशन 30 दिन में होना चाहिए, 30 दिन में होना चाहिए। और अगर हम इसकी सेवनटीन क्लॉज टू को देखें तो वो ये कहता है कि अवार्ड जो भी दिया गया है, गवर्नमेंट को सुनाया गया है, वो एक फाइनल डिसीजन होगा। और इसके साथ ही यहाँ पे एक इसका कॉन्ट्रोडिक्ट, अगर हम इसमें एक एटीन देखें, एटीन क्लॉज वन कहता है कि अगर दोनों पार्टीज़ आपस में एग्रीमेंट कर लेती हैं, सेटलमेंट कर लेती हैं, तो दोनों पार्टीज़ जो हैं वो बाइंड होंगी अपने एग्रीमेंट की। तो जैसे इस केस में हुआ है, दोनों पार्टीज़ ने यहाँ पे आपस में सेटलमेंट कर लिया है और उन्होंने एग्रीमेंट आपस में कर लिया है, सुलझा लिया है। अब वो यहाँ पे नहीं चाहते कि कोई भी अवार्ड सुनाया जाए, पब्लिश हो, तो दोनों पार्टीज़ इस चीज़ के लिए बाउंड रहेंगी। लेकिन वहीं पर एटीन क्लॉज थ्री कहता है कि अवार्ड जो है वो बाइंड होगा पार्टीज़ की। तो अगर हम एटीन सेक्शन के दोनों क्लॉज को देखें, क्लॉज वन और क्लॉज थ्री को, तो दोनों ही जो क्लॉज हैं वो एक दूसरे के क्या है, एक दूसरे के कॉन्ट्राडिक्ट है, यानी अपोजिट है। एटीन क्लॉज वन में ये कहा गया है कि दोनों पार्टीज़ बाइंड होंगी और एटीन क्लॉज थ्री में कहा गया है कि यहाँ पे पार्टीज़ बाइंड होंगी अवार्ड के, जो अवार्ड सुनाया गया है। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट सारी चीज़ों को देखते हुए ये डिसीज़न देते हैं, इस ये कहते हैं कि मेजरली जो industrial dispute act है, ये जो पूरा एक्ट बनाया गया है या जो भी ये ट्रिब्यूनल है, हम सबका मेन मोटिव, मेन मकसद ये है कि डिस्प्यूट को सुलझाया जाए, उसको सेटल किया जाए। तो यहाँ पे अगर सेटलमेंट हो गई है तो यहाँ पे अगर दोनों में कॉन्ट्रडिक्शन हो रहा है तो एटीन क्लोज वन जो है वो प्रिवेल करेगा, हम उसको देखेंगे। हमें अवार्ड पब्लिकेशन की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अवार्ड पब्लिकेशन जो है वो भी सेटलमेंट के लिए हुआ था और अगर ये पहले से सेटलमेंट कर रहे हैं तो उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। Thank you.